अगर आप एक C S C V L E हो, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, तो आप लोगों के डिजिटल सेवा पोर्टल में एक न्यू सर्विस को लाइव किया गया है। इस सर्विस में आप लोगों को ideed कोर्सेज के लिए स्टूडेंट्स का रजिस्ट्रेशन करना है और काफ़ी अच्छा कमीशन आप लोगों को इसमें मिलने वाला है। पर स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन आप लोगों को चार हज़ार का कमीशन दिला सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को इस सर्विस के बारे में कंप्लीट जानकारी पता चल जाएगी। साथ ही साथ स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन और वी एल ई का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसके बारे में भी आपको पता चल जाएगा। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस न्यू सर्विस के बारे में जानने के लिए आप लोगों को सिंपली अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को न्यू अराइव्ड सर्विसेज में आना होगा। यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा student registration for ideed N C V T courses. तो यहाँ पर सिंपली आप लोग इस सर्विस पर क्लिक करोगे। फिर यहाँ पर आप लोग व्यू प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे। न्यू टैब में एक लिंक ओपन हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। इस सर्विस को डिजिटल शिक्षा तथा रोजगार विकास संस्थान यानी कि Institute of Digital Education and Employment Development के द्वारा सर्विस को लाइव किया गया है। और अगर आप इसके बारे में और जानकारी लेना चाहते हो तो आप लोग सिंपली नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप लोग देख सकते हो अबाउट अस के सेक्शन में इसके सारे ही डिटेल्स को बताया गया है। डिजिटल शिक्षा एंड रोजगार विकास संस्थान Tonk is a prominent central autonomous institute in the state of Rajasthan, यानी कि राजस्थान स्टेट में यह एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है जहां पर बहुत सारे कोर्सेज को कराया जाता है और ये सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त है। यानी कि कोई भी स्टूडेंट अगर इस इंस्टीट्यूट में पढ़ना चाहता है तो आप लोग उसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और उन्हें बहुत सारे कोर्सेज में इनरोल कर सकते हो। इनरोलमेंट करने के बाद उन्हें एक यूनिक यूजर I D और पासवर्ड मिल जाता है। उस यूजर I D और पासवर्ड की मदद से वे लॉगिन कर सकते हैं और अपने पढ़ाई को कंप्लीट कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इस इंस्टीट्यूट के द्वारा जो भी सर्टिफिकेट्स आप लोगों को मिलेंगे वो आप लोग डिजी लॉकर से भी डाउनलोड कर सकते हो। और यह जो है यह पूरी तरह से सर्टिफाइड इंस्टीट्यूट है, यानी कि अगर आप लोग यहाँ से डिग्री लेते हो तो आप लोग इस डिग्री का यूज कहीं पर भी कर सकते हो। और यह जो इंस्टीट्यूट है यह राजस्थान में इस्टेब्लिश्ड है, यानी कि इसका हेड ऑफिस राजस्थान में है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को पता चल गया होगा कि यह सर्विस क्या है। बेसिकली यह जो है यह एक इंस्टीट्यूट का सर्विस है, यानी कि अगर आप लोग किसी भी स्टूडेंट का इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन कराना चाहते हो, वह स्टूडेंट अगर किसी भी डिग्री को लेना चाहता है तो दोस्तों आप लोग इस इंस्टीट्यूट में उनका रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और आप लोगों को एक कमीशन मिलेगा, साथ ही साथ उन्हें एक डिग्री भी मिल जाएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कोई भी स्टूडेंट कौन कौन से कोर्सेज को इस इंस्टीट्यूट से कर सकता है। तो कोर्सेज के बारे में जानने के लिए आप लोगों को सिंपली यहाँ पर कोर्सेज का बटन मिल जाएगा। सिंपली आप लोग कोर्सेज वाले बटन पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी फिलहाल दो ही कोर्सेज को ऐड किया गया है। हालांकि यह कोर्सेज बाद में और भी ऐड किए जाएंगे, यानी कि यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज आप लोगों को मिल जाएंगे। अभी फिलहाल आप लोग यहाँ पर दो कोर्सेज को कर सकते हो, डिप्लोमा अटेंडेंट ऑपरेटर और डिप्लोमा इन हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट, और दोनों का ही प्राइस यहाँ पर बताया गया है। तो इस प्राइस में आप लोगों को कितना कमीशन मिलेगा पर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों को वी एल ई रजिस्ट्रेशन करना होगा, यानी कि अपने सी एस सी I D को इसमें मैप करना होगा। उसके बाद आप लोग स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो वी एल ई रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है लॉगिन का, जिसमें आप लोग सेंटर पर क्लिक करोगे। सेंटर पर क्लिक करने के बाद बेसिकली आप लोगों के सामने एक छोटा सा फॉर्म आ जाएगा, जहां पर आप लोगों को अपने सेंटर का थोड़ा सा डिटेल्स फिल करना होगा। और उसके बाद यहां पर आप लोगों के सामने कनेक्ट विद डिजिटल सेवा कनेक्ट का बटन मिल जाएगा। सिंपली आप लोग कनेक्ट विद डिजिटल सेवा कनेक्ट पर क्लिक करोगे। उसके बाद आप लोगों का डैशबोर्ड इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों का सी एस सी I D भी शो करेगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो अभी मैंने एक भी स्टूडेंट को रजिस्टर नहीं किया है और कोई भी कोर्सेज को भी अवेल नहीं किया हुआ है। तो अगर आप लोग किसी भी स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है स्टूडेंट का। अगर आप लोग स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो ऐड स्टूडेंट पर क्लिक करोगे और रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स का डिटेल्स देखना चाहते हो तो आप लोग व्यू स्टूडेंट्स पर भी क्लिक कर सकते हो। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पे ऐड स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर हमारा स्टूडेंट का कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस एप्लीकेशन फॉर्म को काफ़ी केयरफुली तरीके से हमें फिल करना होगा, क्योंकि कोई भी डिटेल्स अगर गलत हो जाती है तो इसके इंस्टीट्यूट में भी वही डेटा पहुंच जाएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर एडमिशन कैटेगरी को सेलेक्ट करना होगा, जिसमें आप लोग रेगुलर या फिर डिस्टेंस को सेलेक्ट कर सकते हो। अगर वो डेली बेसिस में क्लास करना चाहता है तो आप लोग रेगुलर को सेलेक्ट करोगे। अगर वो डेली बेसिस में क्लासेस नहीं करना चाहता है तो आप लोग डिस्टेंस को भी सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को एडमिशन सेशन सेलेक्ट करना होगा, जिसमें आप लोगों को दो हज़ार बाईस और तेईस का ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि अभी यही सेशन यहाँ पर चल रहा है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को मीडियम सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन से मीडियम में ये एडमिशन कराना चाहते हैं, hindi मीडियम में या फिर इंग्लिश मीडियम में। तो यहाँ पर हम लोग मीडियम का सिलेक्शन कर लेंगे। फिर स्टूडेंट का नेम यहाँ पर हम लोग फिल करेंगे, स्टूडेंट का फादर्स नेम यहाँ पर फिल करेंगे, मदर नेम यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ हम लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर कोई डिसेबिलिटी है तो डिसेबिलिटी को आप लोग यहाँ पर टाइप कर सकते हो। उसके बाद रिलीजन को आप लोग यहाँ पर टाइप करोगे। उसके बाद आप लोग नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर नेशनलिटी का ऑप्शन आ चुका है, जिसमें आप लोग इंडियन टाइप करोगे। मोबाइल नंबर यहाँ पे आप लोग टाइप कर दोगे। स्टूडेंट का ईमेल आईडी को यहाँ पर आप लोग फिल करोगे। फिर उसके बाद जेंडर यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर लोगे, मेल फीमेल या फिर अदर्स, तो आप लोग अपने हिसाब से इसे सेलेक्ट कर लोगे। फिर क्वालिफिकेशन आप लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर कोई बंदा एट्थ पास है तो उनका भी आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, क्योंकि डिप्लोमा डिग्री के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन एट्थ क्लास होनी चाहिए। तो आप लोग सिंपली यहाँ पे एट्थ को सेलेक्ट कर लोगे या फिर जिस भी क्वालिफिकेशन का वो स्टूडेंट है उसे आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। फिर यहाँ से आप लोगों को यूनिवर्सिटी का नेम फिल कर देना है या फिर आप लोग बोर्ड का नाम भी फिल कर सकते हो। उसके बाद रोल नंबर यहाँ पर आप लोगों को फिल करना है। पासिंग ईयर यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर लोगे। पासिंग ईयर सेलेक्ट करने के बाद कितना परसेंटेज इसके हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में है वो परसेंटेज यहाँ पर आप लोग फिल करोगे। स्टूडेंट का एक इमेज यहाँ पर आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा।
फिर यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट इमेज को भी अपलोड करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट इमेज में आप लोग इसके मार्कशीट को भी अपलोड कर दोगे। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट के स्टेट का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग कर लोगे। फिर डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग करोगे। उसके बाद पिन कोड यहाँ पर फिल करोगे, पूरा एड्रेस यहाँ पर फिल करोगे और रजिस्टर पर क्लिक करोगे। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद सात हज़ार दो सौ का सेल अमाउंट आप लोगों को शो करेगा, लेकिन आपके वैलेट से तीन हज़ार दो सौ ही कट होने वाले हैं, यानी कि पर स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन में आप लोगों को चार हज़ार का फायदा हो सकता है। तो रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कंप्लीट होने के बाद स्टूडेंट के ईमेल आईडी में उनका यूज़र आईडी और पासवर्ड सेंड कर दिया जाता है। तो स्टूडेंट अब कैसे पढ़ाई कर सकते हैं इसमें लॉगिन करके, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग इसके होम पेज में आ जाओगे, या फिर आप लोग यहाँ पर देख सकते हो लॉगिन का बटन दिया गया है। लॉगिन के बटन में स्टूडेंट का ऑप्शन दिया गया है। सिंपली आप लोग स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे। फिर यहाँ पे स्टूडेंट का ईमेल आईडी फिल करोगे, पासवर्ड यहाँ पर फिल करोगे, कैप्चा फिल करोगे, उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करोगे तो स्टूडेंट का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया CSC डिजिटल सेवा पोर्टल में इस नए सर्विस को कैसे आप लोग यूज़ कर सकते हो और यह नया सर्विस क्या है। तो बेसिकली यह जो है यह स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन के लिए इस सर्विस को लाइव किया गया है। यह एक इंस्टीट्यूशन है जिसमें आप लोग स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन करके स्टूडेंट अपना कोर्सेज को कंप्लीट कर सकते हो और अपना डिप्लोमा डिग्री ले सकते हैं। और यह इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट द्वारा वेरीफाइड भी है, तो यह जो डिग्री है यह डिग्री का भी वैल्यू आप लोगों को मिल जाएगा। आशा करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा। कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हो। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।